नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली हमारे सामने है और आपकी हथेली की अगर हृदय की रेखा को देखते हैं, हृदय की लकीर को देखते हैं, तो अपने स्थान से चलकर ये लकीर देवगुरु बृहस्पति से युक्ति बना रही है और ये श्रेष्ठ अवस्था कही जाती है। आपका जो व्यक्तित्व है, आपकी जो सोच है, वो कहीं ना कहीं सकारात्मक रहेगी और सकारात्मक रही है, चाहे स्थितियाँ परिस्थितियाँ किसी भी रूप की रही हो। दूसरी बात है, आपका जो मन है वो सबके लिए सोचने वाला है और कहीं ना कहीं एक नॉलेजेबल व्यक्ति हैं आप, जहाँ से जो अच्छी नॉलेज मिल सके उस पर अमल करने वाले व्यक्ति हैं, उस नॉलेज को अर्जन करने वाले व्यक्ति हैं और बुद्धिमान हैं, तेजस्वी हैं। प्रेम का मामला अगर देखा जाए तो दिखावे के लिए प्रेम नहीं करते हैं। ऐसा व्यक्तित्व है, ऐसा आपका स्वभाव है कि जिसको भी आप प्रेम करते हैं वास्तव में हृदय की गहराई से प्रेम करते हैं और अंत तक निभाने वाला आपका व्यक्तित्व है। हाँ, बृहस्पति के कारण निश्चित रूप से देखा जाए तो स्वाभिमानी भी है, स्वाभिमान की भावना भी है और इसमें कभी-कभी अभिमान का पुट भी आता है, लेकिन दिक्कत वाली बात नहीं दिखाई दे रही है। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिख रहा है। एक चीज की कमी है, आपकी जो ये रिंग फिंगर है उसके नीचे का जो ये भाग है जिसको हम सूर्य का पर्वत कहते हैं, ये पूरी तरह से नेगेटिव अवस्था में आ गया है। ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है, यहाँ पे गड्ढानुमा बन रहा है, गलत फल दे रहा है। ऐसे में जो आप प्रयास कर रहे हैं वर्तमान में, वो प्रयास ज़्यादातर सफल नहीं हो पा रहे हैं। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ रही हैं, निखर करके जो चीज़ों को आना चाहिए था नहीं आ पा रही हैं। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको उस रूप में नहीं मिल पा रहा है। जब सूर्य ऊर्जा प्रोवाइड प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाता है तो व्यक्ति अगर ऐसे में व्यापार की तरफ अगर जाए तो वास्तव में व्यापार में वो फैलाव, वो विस्तार, वो नाम और यश नहीं मिल पाता है जो उसको मिलना चाहिए। ऐसे में भी क्या अगर नौकरी कर रहा हो, कर तो रहा होता है, चीज़ें भी लगभग ठीक रहती हैं, लेकिन वो ग्रोथ वास्तव में नहीं मिल पाती है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। ऐसी स्थिति में कार्यों में विलंबता आती है, कई बार बना बुनाया काम बिगड़ जाता है, असफल हो जाता है। बस काम होने वाला ही होता है, उसमें बाधाएँ आ जाती हैं। व्यक्ति रिंग रांग कर वहीं आ जाता है जहाँ से शुरू किया था उसने। इसका मतलब है और भी है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो परस्पर सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में नहीं है, जिसके कारण चाहे शारीरिक स्वास्थ्य है चाहे मानसिक स्वास्थ्य है, उसमें उलझन, कंफ्यूजन, डिसीजन लेने की क्षमता में असर और आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, तीव्र गति से उसमें प्रभाव पड़ना, ये चीज़ें दिखाती है। आपकी जीवन की जो खुशहाली है, आपकी जीवन का जो उत्साह है, जो ऊर्जा है, इन चीज़ों की कहीं ना कहीं आपको चिंता करनी पड़ती है। ये व्यक्ति के हमेशा साथ नहीं रहती हैं, क्योंकि सूर्य प्रॉपर ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है। ऐसे में जितना हो सके उतना सूर्य की पूजा करें और उनका प्राकृतिक उपाय करें जो प्रकृति से जुड़ा हुआ। इस उपाय को और सूर्य की क्या पूजा करनी है ये मैं आपके पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पे भेज रहा हूँ, करिएगा, निश्चित रूप से आपको बहुत अच्छा फल इसका मिलेगा। और देखिएगा, जब ये प्रॉपर ऊर्जा प्रोवाइड करने बैठ जाएँगे तो बृहस्पति के साथ जो आपकी हृदय की लकीर मिल रही है, चाहे आप आने वाले समय में व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन को व्यतीत करेंगे। सूर्य अगर ऊर्जा प्रोवाइड करने बैठ जाए तो। वर्तमान समय में अगर देखें, बृहस्पति भी शनि की तरफ झुकाव लिए हुए है, शनि की तरफ दौड़ रहे हैं। परिवार को लेके कुछ न कुछ चिंताएँ मन में बनी रहेंगी कुछ समय तक। यह छोटी मोटी पारिवारिक समस्याओं को भी ये बता रहा है। साथ में बृहस्पति का पर्वत यहाँ पे जो है साधारण अवस्था में आ गया है आपकी हथेली में, और डेफिनेटली इस अवस्था में देवगुरु बृहस्पति आपके अंदर थोड़ी सी साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा सामान्य व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, लेकिन इनकी वजह से हंसमुख स्वभाव तो रहेगा ही रहेगा, दयालुता भी आपके अंदर रहेगी, परोपकार की भावना भी रहेगी, आर्थिक पक्ष भी ठीक ठाक रहेगा, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए, अपने कार्यों में विस्तार पाने की प्राप्ति के लिए, नेम फेम की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना रहेगा। एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा। देखिएगा, करियर का जो बृहस्पति से संबंध है, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, अपना प्रोफेशन है, अपना काम है। इन क्षेत्रों में जब तक सूर्य और बृहस्पति उत्तम भाव में नहीं आते हैं तब तक बहुत जल्दी और बहुत बड़ी कामयाबी नहीं मिल पाती है, चीज़ें साधारण रहती हैं, चाहे धन का मामला हो चाहे करियर का मामला हो, इन क्षेत्रों में पर्टिकुलर जो मैंने बताए हैं। दूसरा, अपने से बड़ों का सहयोग, चाहे वो उम्र में बड़ा हो चाहे पद में बड़ा हो, पूरा सपोर्ट नहीं मिल पाता है। मुंह के सामने तो कह लेते हैं, लेकिन वास्तविक जो सपोर्ट है वो उस रूप में नहीं मिल पाता है, क्योंकि गुरु साधारण है। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी चीज़ है, अभी चीज़ें थोड़ा साधारण हैं, कन्फ्यूजन और उलझन वाली है, चीज़ों को नेगेटिव की ओर ले जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक और चीज़ भी है, यहाँ पे देखेंगे एक रेखा इस तरह से जाती हुई और यहाँ पे एक साइन बन रहा है जो रहस्यमय है, और यहाँ पे एक तो ये क्या चीज़ बन रही है, विष्णु का तिलक। आपके जो पंच तत्व हैं, आपके जो एलिमेंट हैं, उनके अनुसार अगर देखा जाए तो आपके जो इष्ट देव हैं वो साक्षात इस वैकुंठ धाम के स्वामी भगवान बद्री विशाल जी हैं, विष्णु भगवान हैं, और इनकी साक्षात कृपा आपके ऊपर है। जितना इनके शरणागति जाएंगे, जितना इनके प्रति समर्पण की भावना रहेगी, जितना इनके चरणों में बंधन करेंगे, जीवन में दिव्यता को तो पाएंगे ही पाएंगे, जीवन में भव्यता को पाएंगे। ये इसके ऊपर निर्भर करेगा कि आपके समर्पण कैसा है, किस रूप का है और कितना है। दूसरी बात, इनकी विशेष कृपा है। अगर आने वाले समय में इनके समर्पण के साथ साथ अगर जीवन में अगर अच्छा कार्य करेंगे और अच्छी राह पर चल लेंगे तो किसी भी काम में जो मन में सोचोगे उनके समर्पण के कारण अवश्य आपको सफलता मिलेगी।
और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा आप समाज में खूब लोकप्रियता, भगवान की कृपा से, अलौकिक कृपा से खूब लोकप्रियता और सम्मान भी पाएँगे। अत्यंत भाग्यशाली पुरुष हैं आप, ये बात ध्यान रखिएगा, अत्यंत भाग्यशाली। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, अपनी स्वार्थ के लिए या किसी भी प्रकार की स्वार्थ की पूर्ति के लिए अगर जीवन में गलत कार्य करते हैं या स्वार्थ की पूर्ति को केवल स्वार्थ की भावना से पूरा करते हैं, जिसमें समाज का कोई भला ना हो, आसपास वालों का नुकसान हो, जिसको समाज अच्छा नहीं मानता हो, जो चीज़ें अच्छी नहीं कही जाती हो, लेकिन उसमें धन बहुत अच्छा आता हो, स्वार्थ की पूर्ति बहुत तरीके से होती हो, ऐसा अगर काम करेंगे तो फिर रसातल की ओर यही चिन्ह आपको ले जाएगा और फिर उससे उबरना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन जितना समर्पण भगवान के प्रति रहेगा, अच्छे कार्य करेंगे, अच्छी राह पर चलेंगे, तो निश्चित ही दिव्यता को तो पाएँगे ही, भव्यता को भी पाएँगे। उसके साथ साथ एक सुंदर चीज देखिएगा, यहाँ पे ये एक बहुत पावरफुल रहस्यमय चिन्ह बन रहा है। ये बताता है कि कहीं ना कहीं आपका जो व्यक्तित्व है ये बहुत न्यायप्रिय होने वाला है और अनुशासित रहने वाला है। दूसरी बात, रहस्यमय जो विद्याएँ हैं, चाहे तंत्र विज्ञान है, चाहे ज्योतिष है, चाहे जन्म कुंडली या जन्म पत्री या हस्तरेखा है, बृहस्पति का प्रभाव पड़ने के कारण, क्योंकि ज्ञान के देवता है और ये कर्म के देवता हैं, दोनों का प्रभाव पड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं इसकी नॉलेज आपको डीपली रहने वाली है, बहुत अच्छी नॉलेज रहेगी, एक दार्शनिक किस्म का व्यक्तित्व रहेगा आपका। और इस जीवन का सही अर्थ क्या है, धार्मिक और आध्यात्मिक क्षेत्र में उन्नति भी होगी, इसको ये दिखा रहा है। और अगर आप चाहें ना, बृहस्पति और सूर्य के मजबूत होने पर इसी से अपनी आजीविका को भी चला सकते हैं और शत्रु कभी परास्त नहीं कर पाएँगे, इस बात की ओर ये संकेत देता हुआ साफ दिखाई दे रहा है, पूरी तरह से जो है संकेत दे रहा है। अत्यंत शुभ चिन्ह। जीवन और मस्तिष्क की रेखा, जीवन की रेखा से इस प्रकार से रेखाएँ जाती हुई दिखाई दे रही हैं। ये प्रोग्रेस की लाइन है। आपके अंदर अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप की क्वालिटी है, ये अध्यात्म की लाइन भी है।
धार्मिक प्रवृत्ति का व्यक्तित्व भी है आपका, आध्यात्मिक की तरफ आपका रुझान भी है। और यहाँ पे देखेंगे एक चतुष्कोण बन रहा है जिसको वर्ग कहते हैं। किस पे बन रहा है स्पष्ट नहीं बना, ये लाइन स्पष्ट होगी तो इसका जबरदस्त फायदा आपको मिलेगा। और फायदा भी तब मिलेगा जब बृहस्पति का जो है पूरी तरह से ऊर्जा इसमें आ जाएगी। आपके अंदर कुशल प्रशासक के गुण आ रहे हैं। अगर नौकरी कर रहे हो न, चाहे आपने साधारण घराने में जन्म लिया हो, तो भी उस नौकरी में आप अत्यंत उच्च पद तक पहुँच जाएँगे। पूरे समाज में आप जो है कहीं ना कहीं सम्मान के पात्र बनेंगे। जो भी कार्य आप कर रहे हो उस कार्य में, उस क्षेत्र में ऐसी नॉलेज अर्जन करेंगे कि उसकी डीपली तक पहुँच जाएँगे और उसकी टीचिंग तक दे सकेंगे। ये वर्ग का चिन्ह बना रहा है आपके हाथ में। फिर यहाँ पे एक त्रिकोण बन रहा है। इसके स्पष्ट होने से आने वाले समय में ये त्रिगुणात्मक फल देगा। एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन आपके जीवन में होने वाला है। लेकिन ये सब चीज़ें तब होंगी जब आपका सूर्य पुष्ट और सुंदर हो जाएगा। सूर्य का आप जितना उपाय करेंगे, जितनी पूजा अर्चना करेंगे, जितना उसका प्राकृतिक उपाय पे ध्यान देंगे, उतना ये पुष्टता की ओर आएगा और इसका फल आपको दुगने रूप में, चौगुने रूप में मिलेगा। ये चीज़ यहाँ पे बताती हुई नजर आ रही है। बहुत सुंदर, बहुत अच्छी चीज़ जो है आपकी हथेली में है। यहाँ पे आप देखेंगे सूर्य के साथ साथ इस क्षेत्र पर रेखाओं का जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये थोड़ा सा जो है नेगेटिव प्रभाव डालता है और वर्तमान समय को बताता है। इसका प्रभाव सबसे पहले मन मस्तिष्क पे पड़ता है। जब इसका प्रभाव मन मस्तिष्क पे पड़ता है तो मन में उलझन की स्थिति, कन्फ्यूजन की स्थिति, डिसीजन लेने की क्षमता में कहीं ना कहीं असर पड़ता है। दूसरा, इसका प्रभाव आपके कार्य क्षेत्र पे पड़ता है। आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, कहीं ना कहीं जो है वो बाधित होने बैठ जाती है। तीसरा प्रभाव इसका आर्थिक क्षेत्र पे पड़ता है। कहीं ना कहीं ये व्यक्ति को आर्थिक रूप से कमजोर करने का कार्य करती है। चौथा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो या शारीरिक स्वास्थ्य हो, कहीं ना कहीं उसमें थोड़ा सा गैप आने बैठ जाता है। चौथा, इसका प्रभाव रिश्तों पर पड़ता है।
सफलता के स्तर पे पड़ता है। इसका असर जीवन के तमाम आयामों पे दिखने बैठ जाता है। जितना ये गहरी होती जाती हैं, जितनी बहुत ज़्यादा होने बैठ जाती है, मन को भी खराब करने का कार्य करती है, नींद में भी डिस्टर्ब देने का कार्य करती हैं। इसके लिए जो है एक सुंदर और सरल प्राकृतिक उपाय होता है, उसको मैं दूँगा, करिएगा, इस चीज़ को बाहर निकाल लीजिएगा, सूर्य को पुष्ट करिएगा, जीवन में जो तरक्की आपने सोची भी नहीं होगी वो तरक्की आपको मिलेगी, ये निश्चित है। यहाँ पे अगर देखें आपकी मस्तिष्क की रेखा ये पूरी हथेली को पार कर रही है। बौद्धिक स्तर जबरदस्त है, विवेकवान व्यक्तित्व भी है, बुद्धिमान व्यक्तित्व है, सकारात्मक सोच है, हर समय कुछ ना कुछ जीवन में सोचते रहते हैं, योजनाएँ बनती रहती हैं, मस्तिष्क से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं, बुद्धि और चातुर्य से कार्य करने वाले व्यक्ति हैं और कहीं ना कहीं जो है कई क्षेत्रों से, एक से ज़्यादा क्षेत्रों से अर्थोपार्जन करने का प्रयास भी कर रहे हैं, उस और भी सोच रहे हैं, ये भी ये बता रहे हैं। यहाँ से एक सुंदर रेखा हृदय रेखा में विलीन हो रही है, अत्यंत सुंदर। विवेकी हैं, दिमागी हैं, सेल्स और मार्केटिंग के गुण कहीं ना कहीं जो है उजागर हो रहे हैं और अपने काम को पूर्ण करने के लिए ऐसा स्वरूप भी बना लेंगे कि दूसरों को भावुक करके उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कर लेना जानेंगे। ये भी यहाँ पे बताई दे रहा है, मस्तिष्क से सीधा हृदय को प्रभावित करना। यहाँ पे करियर और धन की रेखा इस तरह से इसमें आ रही है, तो यहाँ पे एक जो है क्रॉस का चिन्ह बन रहा है, मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा के बीच। ये भी रहस्यमय चिन्ह है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी जो छठी इंद्री है, सिक्स सेंस है, उसमें वृद्धि होगी, अनुभव होते जाएँगे, अध्यात्म की तरफ बहुत ज़्यादा रुचि हो जाएगी और उस क्षेत्र को छू जाएँगे जिस क्षेत्र को बहुत ज़्यादा दिव्य पुरुष छूते हैं। मन को जीत लेंगे और आपको जो है आने वाले समय में कहीं ना कहीं प्रॉपर्टी का लाभ मिलेगा, अचल संपत्ति का लाभ मिलेगा। जीवन की रेखा आपकी इस तरह से आती हुई दिखाई दे रही है और एक रेखा यूँ आ रही है, इस पे एक रेखा यूँ आ रही है।
तिरसठ से अड़सठवें वर्ष के बीच में कहीं ना कहीं परिवर्तन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आध्यात्मिक की तरफ बहुत ज़्यादा प्रवृत्ति यहाँ पे दिख रही है, लेकिन थोड़ा सा शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहने की भी यहाँ पे ज़रूरत दिखाई दे रही है। होगा कुछ नहीं, लेकिन हल्का ज़रूरत दिखाई दे रही है। यहाँ पे करियर और धन की रेखा देखें तो इस प्रकार से जाती हुई दिखाई दे रही है और इसमें समाहित हो रही, होती हुई आगे बढ़ रही है। बहुत सुंदर है, लेकिन बीच में बहुत सारी रेखाएं काट रही हैं। ये वर्तमान में कुछ समय तक करियर और धन के मामले में बाधाएं देती रहेंगी। पैसा हथेली में आएगा लेकिन बचना मुश्किल हो जाएगा। हो सकता है धन आने में थोड़ी परेशानी हो, लेट धन आने बैठ जाए। हो सकता है करियर के क्षेत्र में थोड़ा सा जो है कुछ समय तक उतार चढ़ाव झेलना पड़े, संघर्ष झेलना पड़े। इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, लेकिन ये नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव है। इसको ठीक करने के लिए मैं प्राकृतिक उपाय आपको दे दूंगा। मणिबंध का क्षेत्र है ये। पहली रेखा गहरी और लंबी और सुंदर स्वास्थ्य की रेखा है। ये रेखा आपके स्वास्थ्य के बारे में, आरोग्य के बारे में, तंदुरुस्ती के बारे में बता रही है। आने वाले समय में नेगेटिव ऊर्जा के खत्म होने पर और सूर्य के बलि होने पर स्वास्थ्य, आरोग्य और तंदुरुस्ती के मामले में लकी रहने वाले हैं। दूसरी रेखा, ये रेखा है संपत्ति की रेखा, धन की रेखा। आने वाले समय में स्टेबिलिटी आने वाली है। तीसरी रेखा, ये रेखा है सुख की रेखा। जब आपके अंदर से नेगेटिव ऊर्जा खत्म हो जाएगी, सूर्य प्रबल हो जाएगा, बृहस्पति अपने स्थान में लौट आएंगे, आपको अपने स्वास्थ्य, अपने धन और ऐश्वर्य भोगने का सुख मिलेगा। ये रेखा सुख देगी। तीन रेखाएं स्पष्ट अवस्था में आ रही हैं। इसका मतलब है कि पूर्व जन्म जो आपका था वो भी मनुष्य योनि का था और उस जन्म में आपने पुण्य किए हैं, उच्च कर्म किए हैं, जिसकी वजह से आपको ये जन्म भी कहीं ना कहीं मनुष्य योनि का प्राप्त हुआ है और उच्च कुल में प्राप्त हुआ है। और ऐसे कुल में प्राप्त हुआ जहाँ संस्कार है, जहाँ संस्कृति बसती है और जहाँ कहीं ना कहीं धार्मिकता है, ईश्वर में विश्वास है। इसका फायदा आने वाले समय में आपको मिलेगा, अच्छे धन के रूप में और अच्छी नॉलेज विद्या के रूप में। और कर्म इस प्रकार से होंगे कि अंत में जो है दिव्य पुरुष की तरह मोक्ष मिलेगा। ये आपकी हथेली में सुंदर रूप में दिखाई दे रही है और प्रगाढ़ होती हुई दिखाई दे रही है। हाँ, थोड़ा थोड़ा बारीक रेखाएं भी इनके समांतर चल रही हैं।
जीवन में कुछ समय तक कोई ना कोई चिंता हमेशा बनी रहेगी, इस बात की ओर ये संकेत कर रही है। अंगूठे के नीचे का भाग देखें, शुक्र का पर्वत इसे कहते हैं। कला के लिए, सौंदर्य के लिए, सुंदरता के लिए और एक सुखद जीवन के लिए इसका हथेली में पुष्ट और सुंदर होना बहुत जरूरी होता है। आपकी हथेली में देखें तो शुक्र यहाँ पे सुंदर रूप में उभरा हुआ दिख रहा है, तेजोमय अवस्था में है। आप तेजस्वी हैं, आपकी पर्सनैलिटी भी, आपका व्यक्तित्व भी बहुत सुंदर है। जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, वो कहीं ना कहीं आपके अंदर विद्यमान है। हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेलने की क्षमता दे रहा है शुक्र आपको। अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनैलिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ आकर्षित रहना, ये चीज़ ज़्यादा दिखाई दे रही है यहाँ पे। लेकिन देखिएगा, गुरु साधारण होने की वजह से, इसके पुष्ट होने की वजह से ये थोड़ा सा विपरीत प्रभाव वर्तमान समय में दे रहा है। और ये अक्सर होता है जब देवगुरु बृहस्पति हल्के साधारण हो और ये सुंदर और भव्य स्थिति में हो तो इसके पूरे परिणाम नहीं मिलते, बल्कि गुरु हावी हो जाता है। इसके लिए गुरु को पुष्ट करना पड़ता है। ये पुष्ट सुंदर है लेकिन गुरु सुंदर नहीं है, जिसके कारण कोई ना कोई चिंता बनी हुई दिखाई दे रही है, कोई ना कोई उलझन बनी हुई दिखाई दे रही है। और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने पर भी वो संतुष्टि, वो सुख प्रॉपर रूप में भोग नहीं पा रहे हैं। चाहे आर्थिक रूप में हो, चाहे किसी भी रूप में हो, पारिवारिक रूप में हो, कहीं ना कहीं जो है ये उलझन देता है, कठिनाइयां देता है। क्या करना है? बृहस्पति को ठीक करना है। निम्न मंगल यहाँ पे बहुत ज़्यादा उठा हुआ दिखाई दे रहा है, क्षण भंगुर वाला गुस्सा दिलाता है, इस प्रकार की चीज़ें दिखा, क्योंकि पराक्रम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ये अच्छा है, पराक्रम दे रहा है, एनर्जेटिक स्वभाव देता हुआ दिखाई दे रहा है। शनि कभी-कभी बेवजह की चिंताएं दे सकता है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर सकता है जिसके कारण हल्का तनाव की स्थिति बनी रहे। सूर्य का हमने बता ही दिया है। बुध अच्छा है आपका, इसमें लकीरें भी दौड़ती हुई दिखाई दे रही हैं। धीरे धीरे सेवा भाव जन्म ले रहा है।
जो व्यापारिक गुण हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, सेल्स और मार्केटिंग के गुण। जो वाणी की शक्ति है वो बहुत सुंदर रहने वाली है आने वाले समय में, और कहीं ना कहीं आपका जो व्यक्तित्व है इतना श्रेष्ठ हो जाए होगा कि उसका फायदा आपको जो है चौगुने रूप में मिलने वाला है। चंद्रमा थोड़ा दूषित है और नेगेटिव ऊर्जा के साथ मिलकर मन को गड़बड़ रखेगा कुछ समय तक, मानसिक परेशानी दे सकता है या आपके अंदर भावुकता दे सकता है, इमोशनली थोड़ा परेशान रह सकते हैं। कभी-कभी मन अच्छा नहीं रह सकता है, मन भटकेगा, बेचैन भी होगा, काम में भी मन नहीं लग सकता है, खराब सा रह सकता है, इसकी संभावना को दिखा रहा है। हो सकता है डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा वीक हो जाए, पेट की दिक्कतें आने बैठ जाए, इसका ध्यान रखना होगा। हो सकता है नींद आने में भी थोड़ा सा दिक्कतों का सामना आपको करना पड़े, थोड़ा सा स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां भी उत्पन्न हो सकती हैं और विशेषतर सूर्य भी ऐसा हो तो संभावना ज़्यादा रहती है। तो इसके लिए जो है आपको जो उपाय दे रहा हूँ विधिवत तरीके से करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है, धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी आपके अंदर है, ईश्वर के प्रति समर्पण की भावना है। शनि की उंगली पूरी तरह से सूर्य की तरफ है। देखिएगा, एक चीज का ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही सफलता आपको मिलने वाली है और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी रहेगा, इसकी संभावना दिखाई दे रही है। ये पूरी तरह से झुकी हुई है। सूर्य की जो नैसर्गिक गुण है उसमें बढ़ोतरी हो रही है। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा, अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा, कुछ बहुत बड़ा करने की इच्छा आपके अंदर प्रबल रूप से दिखाई दे रही है। दोनों उंगलियां बराबर हैं, मिडिल फिंगर से छोटी है। धन और यश की भूख भी आपके अंदर है। पैसा और सम्मान आपके लिए बहुत ज़रूरी भी हो गया है और मात्र जीवन का लक्ष्य भी वर्तमान में यही दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। पूरी तरह से झुकी हुई है। धन कमाने की जो ललक है वो आपके अंदर साफ रूप में दिखाई दे रही है। इसके पहले पूर्व तक हल्का टच करने वाली है, इसका आने वाले समय में आपको फायदा मिलेगा। लेकिन एक चीज़ ज़रूर है, अंगूठे को अगर देखें तो थोड़ा सा ये बता रहा है कि देखिएगा, जल्दबाजी में निर्णय मत लीजिएगा।
अगर आप जल्दबाजी में कोई निर्णय ले लेते हैं तो उसका खामियाजा भी भुगत सकते हैं। इसलिए चीज़ों का एनालिसिस करके, सोच समझ करके, बुद्धि का पूरा प्रयोग करके तब जाके चीज़ों में निर्णय लें, वो आपके लिए बहुत फायदेमंद रहेंगे। कुल मिला के बात करें तो कुछ समय तक, विशेषकर ढाई वर्षों तक सूर्य थोड़ा सा जो है परेशानी दे सकता है, लेकिन उसके बाद सूर्य की सुंदर और भव्य स्थिति में आने पे चाहे आप व्यापार करें, नौकरी करें, कोई और काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन आपका रहने वाला है। चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे धन का मामला हो, चाहे पारिवारिक मामला हो, चीज़ों में उत्साह, चीज़ों में खुशियाँ और चीज़ों में ऊर्जा यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो उपाय मैं विधिवत तरीके से भेज रहा हूँ, उसी रूप में करिएगा, जादुई ढंग से अपने जीवन को बदलिएगा, ये निश्चित है। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।